हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टुल्टिंग नाइफ फ्रेंड्स आज हम यह देखिए बहुत ही कुपसुरत बुनाई डिसाइन बनाना सीखेंगे देखने में मुश्की लग रहा होगा लेकिन बनाने में बहुत आसान है और यह 13-13 के मुल्टिपल में फंदों में चलेगा और दो फंदे हमने दोनों दर्फ एक्स्ट्र लेने है बल्टिपल अफ 13 प्लस 2 तो चले इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए यहां पर जो है मैंने 28 स्टिची अटाइस फंदे लिये हैं हम यहां पर दो जो है पैनल बनाएंगे देखिए फर्स ट्रो राइट है पहली सिल दागा गुमाएंगे जाली बनाने के लिए और फिर 4 फंदे सीधे वन तू त्री फोर चार फंदे सीधे बनने के वार अब दागा आगे लाके जो जाली बनाने से फंदा बढ़ा था यहां पर हम एक फंदे को खरेंगे दो फंदो का एक पनाएंगे और जिसे स्लिप किया था इसे उपर से पास करके हमने ये तीन फंदों का एक कर दिया अब फिर हम चार फंदे सीधे बुनेंगे चार फंदे सीधे बुने के बाद अब क्यूंकि हमने बढ़ाया एक था लेकिन डिक्रीज दो किये बीच में तो यहां पे हम फिर से एक जाली बनाएंगे इस तरह से धागा गुमा कर क्यूंकि अगला फंदा उल्टा ना है तो इस अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे और यह जो हमने तेरा फंदे बुने हैं इनी को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे कीप रिपीटिंग इस तर्टीन स्टिचिस एक बार फिर से देखिए एक फंदा उल्टा धागा ऐसे घुमा के जाली बनाएंगे चार फंदे सीधे फिर एक फंदा सीधे बुना और जिसे जात पाहिए उपर से पास कर व्हाँ इसितर के तीन का एक बना लिया अब फिर चार फंदे हम सीधे बुने तो कि अगला फंदा उल्टा एक तो इस तरह से थागा खुमा के बने गिए अगला फंदा हम फिर से रिपीट करते जाएंगे पर बार लास्ट में हमारा एक फंदा बचेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे तो हमने फर्स रो ऐसे कम्प्रीट कर ली है होप आपको यह चीज समझ में आ गई होगी अब रो टू रॉंग साइड और हर रॉंग साइड से हमने एक जैसा ही बुनना है कि पहले फंदे को सिप करेंगे ज स्लिप वन नित वन पर्ल एलेवन टू टू ट्री फोर फाइव सिख सेवन एट नाइम टेन एलेवन ग्यारा उल्टी और फिर एक फंदा सीधा और यहीं हमने बार बार रिपीट करना है नित वन पर्ल एलेवन नित वन कीप रिपीटिंग एक फंदा सीधा ग्यारा फंदे उल्टे एक फंदा सीधा तो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस और ग्यारा और हमने जो है हर रॉंग साथ रो आसे ही बुननी है तो अब हम रॉंग साथ की रोज को नहीं बुनेंगे वर्ग वर्ग रॉंग साथ रोज जस्त लाइक दिस तो अब देखिए रो त्री तीसरी सिलाई सीधी तरफ से पहला फंदा स्लिप करेंगे अब यह एक उल्टा फंदा है यह हमेशे उल्टा चलता जाएगा अब देखिए यह जो हमारा पुराने जाली वाला फंदा था इसे तो हम सीधा बुन लेंगे अब हम उल्टे फंदे को बार जाली नहीं बनाएंगे पहले एक फंदा सीधा बुन लेंगे उसके बार जाली बनेगी क्योंकि जो यह जाली हमारी पुरानी जाली थी अब इसके लेफ्ट साइड को हमारी जाली है चलती जाएगी देखिए अब यहाँ पर आगी जाली और राइंगे 2 सब्सक्राइद हों चार सिध तो थे तीन सिध्याओं आजयंगे 3 जा कटा अगले क्वैल क्यों अगले फन्दे प्लाइने है इनक हम एक प्लिवन है कि सिध्याएन अपयाँ तdessग यहां पर फिर से तीन फन्दे का कम हृते जाएंगे जो फन्दे है जलिया चाली उत आरहbagai हम लोई कि युक्राणी जाली जाली को जाली ज़ते जाल्ट को चलेंगे, पुरहानी जाली जाली 5th लोई बालते कि द्बाल रह्ता, लुक्त कषते लुक्त hm 두ल कि फन्द करने और 11 जाली 5th लोई trees 9th rainches 4th rainth rain and 11th rain धागा अगिलाके जाली फिर तीन फंद्डे सीदे। एक फंदा सीदा और फंदा वल्टा और यही हम बार-बार रि्पीट करेंगे तो लांस्थ में हमारा एक फंदा रहे एच से जिसे हम सीदा बूल लेंगे। अब रॉंग साइड से हमने फिर से जैसे रॉटू भुनी थी वैसे ही भुनेंगे तो अब हम यह रॉट कम्प्लीट कर लेते हैं रॉट साइड वाली तो अब देखिए रॉट फिफ्ट पांचवी सी लाई पहले फंदे को स्लिप करके एक फंदा उल्टा पुन लेंगे अब इस बार हमारे दो फंदे सीध्याएंगे निटू फिर आगा लाएंगे और फिर यहां पर दो फंदे सीध्या जाएंगे जो पहले चार थे फिर तीन अब यह दो रहागे हैं इन्हें हमने सीधा बुन लिया फिर तीन का एक करेंगे फिर से दो फंदे सीध्याएंगे और दो फंदे सीध्याएंगे और एक फंदा उल्टा जाएगा और फिर से हमने यही तेरा फंदे रिपीट करने हैं तो थोड़ा और फास्ट कर लेते हैं एक फंदा इल्टा, दो फंद सीधे, जाली, दो फंद सीधे, तीन फंदों का एक, दो फंद सीधे, जाली, फिर दो फंद सीधे, एक फंदा उल्टा और एज स्विच को भी सीधा बुनकर यह रो कंप्लीट कर लेंगे अब रॉंग से फिस से जैसे बुन रहे थे वैसे बुन लेंगे तो यह wrong side row हम पहले complete कर लेते हैं 6th row तो friends अब देखिए 7th row साथ मीं सी लाई अब तो आपको यह जो है आसानी समझ में आगया होगा एक फंदा उल्टा अब इस वार हमारे इस तरफ तो 3 फंदे सीधा जाएंगे फिर दाग आगे लाके जाली बनेगी और इस तरफ हमारा एक ही फंदा सीधा आएगा और फिर 3 का हम एक कर लेंगे फिर एक फंदा सीधा फिर दाग आगे लाके जाली और यह तीन फंदे सीधी एक फंदा उल्टा और फिर हमने ये बार बार रिपीट करते जाना है फिर से देखे जो रिपीट करना है एक फंदा उल्टा तीन फंदे सीधे थोड़ा फास्ट कर लेंगे अब तीन फंदे सीधे फिर धागा अगे लाके जाली एक फंदा सीधा तीन फंदो का एक अब जैसे पिर जाली, पिर 3- trabajando सीधे और एक straps अप उल्टा और यह बार-बार रिपीट करने के बार, लास्न में चेँ में एक फंदा ULTा भूनेंगे Yeom तो अब देखिए फ्रेंड्स नाइन फ्रो नौमी सिलाई पहला फंदा स्लिप एक फंदा उल्टा अब इस बार हमारे यह चार फंदे जो है यह सीधे हो जाएंगे इदर से हमारे सीधे फंदे हर बढ़ रहे थे के अब यह चार हो जाएंगे चार सीधे बुनने के बाद धागा के लाकी जाली बनाएंगे और क्योंकि अब हमारे यहां पर तीन ही फंदे रह गए हैं तो हमने इन तीन का एक कर देना है यानि जाली के बाद हमारा एक फंदा जो सीधा आ रहा था अब वो नहीं आएगा एक फंदा सीधा हमने जाली के बा तो जो हमारे जाली के बार वाले चार फंदे थे वो एके करके shift होते हुए, यहां पर चार हो गए और यहां पर हमारे जो है, तीन का एक ही रह गया, अब एक फंदा उल्टा और यही हम repeat करेंगे, देखिए, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सी थे, एक, दो, तीन, चार, फिर थाग आगे लाके जाली, चार फंदे सी थे, एक फंदा उल्टा, और पूरी रो में यह जो है, तेरा फंदे रिपीट करते चाहेंगे, लास्ट का हमारा एक सिस रहेगा, जिसे हम सीधा बुन लेंगे, तो ऐसे हमने नाइन थो कंप्रीट की, टैन थो फिर हम, जैसे बुन बुन लेंगे, पहला फंदा स्लिप, एक सीधा, ग्यारा उल्टे, तो इलेवन थो कंप्लीट कर लेते हैं, तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी यह यह 10 रोस कंप्लीट हो गई दस लाईया, और यही 10 रोस हमने जितने आपको लें तकने उसी साब से रिपीट करते जाना है, थ पहला फंदा स्लिप करने के बाद, एक फंदा हमने उल्टा भुना था, फिर इस तरह से दागा गुमाया था और चार फंदे सीधे भुने थे, और फिर तीन फंदों का एक कर दिया था, ऐसे एक को सिलिप किया, दो का एक बनाया, तो यह अब हम जो फर्स्ट रो हैं उसी को साती जाएंगी देखिए फिर दागा गुआ के जाली बनाके एक फंदा उल्टा और फिर से हमने यही 13 फंदे रिपीट करते जाना है तो होप यह जीज आपको समझ में आ गई होगी कि हमने यह 10 ही सिलाया जिन को बार बार रिपीट करना है तो हमारा यह प्रैटन इस तरह से प्रैटन है और आप इसे किसी भी प्रजेक्ट पर अप्लाए कर सकते हैं इवन अपने लेडिस कार्डिकन में भी आप इसे यूज कर सकते हैं यह बेबी ब्लैंकेट अगर इसे बनाएंगे तो भी बहुत शानदार लगेगा तो इसे अप जरू ट्राय कीजिएगा